Good morning friends, I am advocate Amit Kumar Gupta. अपने income tax के केसेस की सीरीज़ में आज जो मैं केस आप लोगों के सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ, उस केस का नाम है assistant commissioner of income tax exemptions versus India international centre. ये केस दिल्ली ITAT की C BENCH ने डिसाइड किया 30 दिसंबर 2020 को, और ये केस 85 ITR page number 54 पे रिपोर्ट हुआ। ये केस section 10(23C clause 4 की एग्जम्पशन पर है। इस केस के अंदर जो फैक्ट्स हैं वो इस तरीके से हैं कि असेसी इस केस में गरीब लोगों को फूड और बेवरेजेस प्रोवाइड करता था और बहुत नॉमिनल से चार्जेस उनसे लेता था। लेकिन असेसिंग ऑफिसर साहब ने एक फाइंडिंग नोट की, वो उनका कहना था कि कंट्रीब्यूटर्स और पार्टिसिपेटर्स जो हैं एनजीओ के, उनके बीच में जो आइडेंटिटी है वो पूरी तरीके से स्थापित नहीं हो पा रही है, इसीलिए जो म्यूचुअलिटी का कंसेप्ट है वो मिसिंग है और असेसी को इसी बेसिस पर section 10(23C clause 4 की एग्जम्पशन जो है वो नहीं दी जा सकती। उनका ये भी कहना था क्योंकि असेसी जो है वो फूड और बेवरेजेस के लिए जो भी खाना वो प्रोवाइड कर रहा है उसके लिए थोड़े बहुत चार्जेस ले रहा है, इस वजह से असेसी को section 10(23C clause 4 की एग्जम्पशन नहीं दी जा सकती। इसीलिए जब असेसी के अगेंस्ट में फैसला किया गया तो असेसी सीआईटी अपील साहब के पास गया। सीआईटी अपील ने असेसी के फेवर में फैसला दिया और इसी वजह से जो डिपार्टमेंट था वो ITAT में गया। जब डिपार्टमेंट, जब ITAT ने ये मैटर को पूरा एनालाइज किया तो ITAT ने पाया असेसी के पिटीशन के बिहाफ पे कि असेसी का सेम मैटर पे पिछले सालों में भी, सेम इशू पर पिछले सालों में भी ITAT ने ही उनको रिलीफ दिया हुआ है और असेसी उन्हीं पिछले सालों में जब Delhi high, Delhi high court ने भी असेसी को रिलीफ दिया हुआ है और सुप्रीम कोर्ट तक ये मैटर ट्रैवल किया हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ने भी जो डिपार्टमेंट की एसएलपी है उसको रिजेक्ट किया हुआ है। तो इस मैटर में कोई और दिल्ली ITAT के लिए डिसाइड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये पहले ही मैटर फाइनलिटी अटेन कर चुका है।
इसीलिए दिल्ली ITAT ने ये कहा कि ऐसे मैटर्स में डिपार्टमेंट को अननेसेसरी लिटिगेशन को बढ़ावा ना देने के लिए अपील्स में, फर्दर अपील्स में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि पिछले सालों में जो कि थे उसमें पहले ही ये मैटर जो है वो दिल्ली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिसाइड हो चुका है कि जो असेसी है वो चैरिटेबल एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व है और उसके अंदर अब कुछ भी ऐसा मैटर नहीं है कि जहाँ पे हम ये कहें कि म्यूचुअलिटी का कंसेप्ट नहीं लागू होता और असेसी को ये एग्जम्पशन नहीं मिलनी चाहिए। तो दिल्ली ITAT की C BENCH ने असेसी के हक में फैसला दिया और ये पाया कि सेक्शन 2 सब सेक्शन 15 की कोई भी प्रोविज़ो जो है वो असेसी पर एप्लीकेबल नहीं होती और असेसी जो है वो इस एग्जम्पशन के लिए पूरा मान्य है। तो फ्रेंड्स, इस केस में एक बार फिर जो है वो दिल्ली ITAT ने असेसी के हक में फैसला दिया और ये कहा कि जब कोई मैटर ITAT या दिल्ली हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पहले डिसाइड हो चुका होता है और ख़ासकर सेम असेसी के केस में पिछले सालों में, तो उन मैटर में कुछ और डिसाइड करने के लिए नहीं रह जाता और खाली ऐसे मैटर्स में जो डिपार्टमेंट फर्दर अपील्स में जाता है इससे खाली लिटिगेशन ही बढ़ती है। Uh, once again, I am repeating the name of the case. The name of the case is Assistant Commissioner of Income Tax Exemptions versus India International Center, and this case has been reported at page number 85 ITR, uh, 85 ITR, page number 54. I hope that friends ki, uh, you like this video, and, uh, if you want to receive the notifications for the coming lectures, then you can subscribe my channel and press the bell icon. Thank you friends.